Welcome to the another duo facts video. दोस्तों, वेब सीरीज हो या फिर बिग स्क्रीन, पॉजिटिव और लीड कैरेक्टर्स के बारे में तो सभी बात करते हैं, पर नेगेटिव रोल्स भी कभी कभी ऐसा कमाल कर जाते हैं कि लोगों के दिलों में छा जाते हैं। आप सभी को जिस देश में गंगा बहती है, मधुमती, देवदास जैसी मूवीज में प्राण की एक्टिंग तो जरूर याद होगी, लेकिन आज की जनरेशन में भी कुछ ऐसे ही टैलेंट्स हैं जो बखूबी अपना हुनर एज नेगेटिव कैरेक्टर प्ले कर चुके हैं और उन सभी को वेब सीरीज के थ्रू सबसे ज्यादा फेम मिला है। तो दोस्तों, अब आपने इस वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, because इस वीडियो में हम नेगेटिव कैरेक्टर्स को लेकर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स रिवील करने वाले हैं जो शायद आपको नहीं पता हो।
Hansal sir, who, I mean, he actually told me that wait for a day when it is going to release.
Number 1, vijay verma. सबसे पहले हम बात करेंगे vijay verma की। vijay verma जो तेलुगु फिल्म्स के साथ साथ हिंदी फिल्म्स के एक वेल नोन एक्टर हैं, उनका बर्थ 29 मार्च 1984 को हैदराबाद में हुआ। उनका acting Rangrez, MCA, Mirzapur, Gully Boy, Super 30, Monsoon Shootout जैसी मूवीज में सभी को बहुत ही पसंद आया। उन्होंने बेसिकली अपना career as a theatre artist अपने होम टाउन हैदराबाद में शुरू किया था, पर उनके पेरेंट्स को उनका एक्टिंग प्रोफेशन में जाना पसंद नहीं था। Still Vijay was really determined to get admission to FTII। तब उनके एक दोस्त ने उनको FTII Pune का एडमिशन फीस दिया and this is how he took his first step towards acting. His brilliant acting even got recognised in the movie Pink. For the film Gully Boy उनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का नॉमिनेशन भी मिला और गली बॉय करने के तुरंत बाद ही उनको big budget web series and films के लिए भी ऑफर्स आए। In Netflix original series She, Vijay played the role of Hyderabadi gangster Sasya and for that he got huge recognition. इतना ही नहीं, उनके फैंस उनको second best actor from Hyderabad after Mahmood भी मानते हैं और शी में उनका कैरेक्टर भी बहुत ही एक्सपेरिमेंटल एंड इविल था। सो उनको ये डाउट्स भी थे कि ऑडियंस उन्हें इस रोल में पसंद करेगी या नहीं, but he was really surprised जब उन्होंने ऑडियंस का रिएक्शन देखा। फिर उनको मिर्जापुर 2 के लिए भी अप्रोच किया गया और उन्होंने बिना टाइम वेस्ट किए हाँ कर दिया। अनुराग कश्यप ने जब विजय का इंटरव्यू लिया तब उन्होंने बोला कि बम्फर वेब शो में उन्होंने जैसे एक सेल्फ कॉन्फिडेंट येट फॉरगिविंग एक लड़के का रोल प्ले किया है वो काबिल तारीफ है। वैसे आपको ये पता है, famous web series Sacred Games के लिए विजय ने ऑडिशन भी दिया था, बट he got rejected. चलिए रिजेक्शन वाली बात थोड़ी और भी करीब से जानते हैं। एक्चुअली मोटवानी साहब नेटफ्लिक्स और सभी को बंटी के रोल के लिए विजय पसंद आ गए थे। यहाँ तक उनका कॉन्ट्रैक्ट, पैसा सभी फिक्स हो गया था। उसी समय अनुराग कश्यप को लगा इस रोल के लिए जतिन बेस्ट है। So this is how Vijay got rejected in Sacred Games. Like every successful actor उनको भी बहुत सारे रिजेक्शन को फेस करना पड़ा।
Number 2, Divyendu Sharma. Now let's talk about Munna Bhaiya.
अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो।
Divyendu Sharma का बर्थ 19 जून 1983 को दिल्ली में हुआ था। After pursuing graduation in political science from Delhi University, उन्होंने 3 साल दिल्ली के थिएटर से एक्टिंग का एक्सपीरियंस गेन किया। उसके बाद उन्होंने FTII Pune में एंट्री ली, क्योंकि वहां एक्टिंग के अलावा टेक्निकलिटीज भी सिखाई जाती है और उनको ये दोनों ही सीखने थे। उनको initially Virgin Mobile, Birla Sun Life and Fidelity mutual funds जैसे ब्रांड्स में नोटिस किया गया। निशांत अका लिक्विड इन प्यार का पंचनामा, त्रिपाठी इन बत्ती गुल मीटर चालू, नारायण शर्मा इन टॉयलेट एक प्रेम कथा जैसे रोल्स करके उनको ऑडियंस से बहुत ही प्यार मिला। सिर्फ इतना ही नहीं, he got the screen award for most promising newcomer male for his outstanding acting in the film Pyaar Ka Punchnama. उनको डेविड धवन के चश्मे बदूर मूवी में पोइट ओमे का कैरेक्टर करने का भी मौका मिला and then he got excellent recognition as Munna Bhaiya in Mirzapur.
जलवा है हमारा यहाँ।
बात करते हैं मिर्जापुर में उनके रोल के बारे में। दिव्येंदु ने मिर्जापुर में अल्टीमेट विलेन का रोल प्ले किया है, सो आप भी जरूर जानना चाहेंगे why did he want to play this role. सभी एक्टर्स की तरह उनको भी कुछ हटके करने की चाहत थी। उनको मिर्जापुर का स्क्रिप्ट बहुत पसंद आया and he got mind blowing fan following as Munna Bhaiya in Mirzapur. एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट, आपके चहेते दिव्येंदु को न्यूमेरोलॉजी पर बिलीफ और कास्ट डिवीजन से नफरत है। To stand on both this beliefs 2019 में उन्होंने अपने नाम के आगे से सरनेम हटा दिया। हालांकि वो अपने सभी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में अपना पूरा नाम यूज करते हैं। नंबर 3, पंकज त्रिपाठी। चलिए अब बात करते हैं कालीन भैया की। पंकज त्रिपाठी का बर्थ 5 सितंबर 1976 को बेलसंड में हुआ। उन्होंने अपना डेब्यू रन और ओमकारा जैसी मूवी से किया है और तब से अब तक उन्होंने 40 से भी ज्यादा फिल्म्स और 60 से भी ज्यादा टेलीविजन शोज में काम किया है। गैंग्स ऑफ वासेपुर जैसे फिल्म सीरीज में उनके काम को बहुत अप्रिसिएट किया गया। इतना ही नहीं, उन्होंने फुकरे, नील बटे सन्नाटा, बरेली की बर्फी, फुकरे रिटर्न्स जैसी मूवीज में अपनी एक्टिंग के जादू से सभी के दिलों को जीता है। You all may be surprise to know that Tripathi ji पहले फार्मर हुआ करते थे। यहाँ तक कि फेस्टिवल टाइम में उन्होंने विलेज नाटक में लड़की का रोल भी प्ले किया है। लेकिन अच्छी बात यह है कि उनकी इसी एक्टिंग की वजह से उनका काफी ज्यादा नाम भी हुआ और तभी उनको लगने लगा कि वो एक्टिंग में अपना करियर बना सकते हैं। He had an exceptionally excellent character as Guruji in Sacred Games and Kaleen Bhaiya in Mirzapur. और उनके सभी फैंस का ये भी कहना है कि they only watched this series to enjoy his acting only. Guruji का रोल करते वक्त पंकज जी का यही डर था कि वो रोल एफर्टलेस दिखाने के चक्कर में ब्लडलेस ना लगे, पर जो रिजल्ट हमें सेक्रेड गेम्स 2 में मिला वो हम सभी जानते हैं। नंबर 4, निया शर्मा।
नेगेटिव रोल्स को लेकर हमारे फीमेल स्टार्स में भी क्रेज की कुछ कमी नहीं है, पर निया शर्मा इस लिस्ट में टॉप पर हैं। निया शर्मा का जन्म 17 सितंबर 1990 को दिल्ली में हुआ। उन्होंने अपना डेब्यू 2010 में काली एक अग्नि परीक्षा टीवी सीरियल से किया। उनको अक्षय कुमार जी के प्रोड्यूस किए हुए जी टीवी सीरीज जमाई राजा में रवि दुबे के अपोजिट काम करने का मौका मिला। Then she got an excellent chance to work with Vikram Bhatt by playing the role of Alia Mukherjee in web series named Twisted. ये था उनका debut in digital platform. After the great success of Twisted Part 1, we could see Nia in Twisted 2. Nia Sharma का एक इंटरव्यू में ये कहना है कि she has much improved and confident than Twisted series. Nia Sharma का रोल इस शो पे बहुत ग्लैमरस एंड बोल्ड रहा है। नंबर 5, जतिन सरना। अब बात करते हैं जतिन सरना की। इनका बर्थ 2 नवंबर 1984 को न्यू दिल्ली में हुआ। वो न्यू दिल्ली के एक पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हैं। He is a commerce graduate from Delhi University. उन्होंने Shri Ram Centre for Performing Arts theatre course pass करने के बाद he started doing theatre. In 2012 he acted in a short film called A Perfect Murder, which got honoured with numerous awards from Delhi 48 Hour Film Project. सिर्फ इतना ही नहीं, जतिन को भी फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। उनको फर्स्ट फिल्म की अपॉर्चुनिटी डायरेक्टर राकेश रंजन जी से मिली for the film Dear Friend Hitler in 2011। फिर उनको अवार्ड विनिंग फिल्म रेज में काम करने का मौका मिला। Then उनको अनुराग कश्यप एंड विक्रमादित्य मोटवानी जी के वेब सीरीज सेक्रेड गेम्स में बंटी का रोल करने का मौका मिला। इस फिल्म में hot headed, abusive at the same time loyal and right handed man Bunty का रोल बखूबी निभाया इन्होंने। Not only that, this ever struggling actor got overnight fame for his web series. उनको मराठी अच्छे से नहीं आती थी, सो उनके साउंड दादा ने उनको बोला वो सीन ऐसे नहीं ऐसे होगा या फिर ये डायलॉग ऐसे बोलना है। इतना ही नहीं, he took help from his makeup man spot boy for learning Marathi. उनके लिए ये वेब सीरीज उनके लिए लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट रहा। Number 6, Pratik Gandhi. He was born and brought up in Surat. उनके mother as well father teachers थे, सो उनको डॉक्टर बनना था, लेकिन उनके ग्रेड्स लो होने की वजह से ही he went for industrial engineering in Maharashtra. उनको थिएटर से इतना लगाव था कि he carried on his work and theatre simultaneously. आप प्रतीक के फैंस प्राउड फील करोगे when you will come to know that उनका नाम लिम्का बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स में लिखा गया है for his acting in the play Mohan's Masala. इस प्ले में उन्होंने इंग्लिश, थोड़ी हिंदी एंड गुजराती इन तीनों लैंग्वेजेस में काम किया ऑन the same day. Prateek ने स्टॉक ब्रोकर harshad मेहता का रोल प्ले किया in the web series Scam 1992।
BSE के हर जॉबर और ब्रोकर को बता दो कि अभी अपना टाइम चल रहा है।
उनको डायरेक्टर हंसल मेहता जी ने एक बार कहा था, wait for the day when it's going to release. तब उनको लगा शायद प्रतीक के टेंशन दूर करने के लिए वो ये कह रहे हैं, but when the series released and audience का रिस्पॉन्स देख के उनको वो बात तब समझ में आया।
उनको इस फिल्म में सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग लगा उनके कैरेक्टर को ऑडियंस के सामने लाइवली प्रूफ करना। जब हंसल मेहता जी ने उनको इस कैरेक्टर के लिए अप्रोच किया, he was overwhelmed at the point because उनके लिए हंसल मेहता जैसे डायरेक्टर के साथ काम करना सपना सच होने जैसा था। फिल्म के डायरेक्टर ने उनको पूरा फ्रीडम दिया उनके कैरेक्टर के साथ एक्सपेरिमेंट करने का, but he told that the acting should come within the body and should naturally depict the characteristic of Harshad Mehta. पर उनका वो ही रोल उनके करियर के लिए बहुत ही पॉजिटिव साबित हो रहा है एंड we hope वो हमें फ्यूचर में भी ऐसे मजेदार कैरेक्टर्स प्ले करते हुए दिखें। Number 7, are Madhavan. इनका बर्थ 1 जून 1970 को जमशेदपुर में हुआ। उन्होंने कोल्हापुर में इलेक्ट्रॉनिक्स में बैचलर ऑफ साइंस कंप्लीट किया। He used to be NCC cadet in Maharashtra at the age of 22। Last year release हुई ब्रीथ वेब सीरीज में उनका सीरियल किलर का कैरेक्टर सभी को बहुत पसंद आया। पूरे शो में उनका कैरेक्टर फैन फेवरेट हो गया। उनका कैरेक्टर नेगेटिव था, लेकिन उसी कैरेक्टर की वजह से he got huge positive response. Number 8, Amey Wagh. इस इंडियन मराठी एक्टर का बर्थ 13 नवंबर 1987 को पुणे में हुआ। उनके फैमिली का ट्रांसपोर्ट बिजनेस रह चुका है। ये बहुत कम लोगों को पता होगा कि he was brought up in joint family, but can you imagine the count? His family consisted of 65 members. उनको एक्टिंग का बहुत पहले ही से शौक था और इसीलिए वो कॉलेज के प्ले कंपटीशन में भाग लेते रहते थे। कुछ टाइम पहले ही उनको एक ब्रेक थ्रू मिला by playing the role of Kushal in season 2 of Sacred Games and Rasool Sheikh in Asur. Asur में Amey Wagh has stolen everyone heart by outstandingly playing the role of villain in the series. और इस बात में कोई शक नहीं है कि उन्होंने अपने रोल के साथ पूरा जस्टिस किया है। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया दैट उनको असुर के कास्टिंग टीम से कॉल आया। After that he gave the audition and got the role. और उनका ये भी कहना है कि ज्यादातर ऑडिशन देने के बाद उनको वो सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता, बट असुर का ऑडिशन देने के बाद उनको लगा कि उनको वो रोल मिल जाएगा। नंबर 9, अभिषेक बैनर्जी। इनका बर्थ 5 मई 1988 को खड़गपुर में हुआ। उन्होंने दिल्ली के केंद्रीय विद्यालय से स्कूलिंग खत्म की। उसके बाद उन्होंने दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज से ग्रेजुएशन की। आप सबको पता है रंग दे बसंती मूवी में जहां पर सब स्टूडेंट्स एक छोटे से रोल के लिए ऑडिशन दे रहे थे, वहां पर अभिषेक का भी छोटा सा रोल था। वहां से उनका सफर शुरू हुआ। Amazon web series पाताल लोक में इन्होंने एक lead antagonist and serial killer का रोल प्ले किया है। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा, ये एक ऐसा सीरीज है जो लोगों के दिलों में हथौड़ा त्यागी के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस उठाएगा। And for him the character of Hathoda Tyagi in Paatal Lok is much more meanest and deepest than the role he played in Ajji. Abhishek के लिए सीरीज का क्लाइमेक्स सबसे ज्यादा मेमोरेबल रहा। अभिषेक को इस कैरेक्टर में घुसने के लिए एक महीना लग गया था, so that each of his action in the series come subconsciously and इसी वजह से इस सीरीज को शूट करते वक्त उनका बोलचाल, रहन सहन सब ऑटोमेटिकली बदल गया था। नंबर 10, नवाजुद्दीन सिद्दीकी। इनका बर्थ 19 मई 1974 को बुधाना मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश में हुआ था। नवाजुद्दीन सिद्दीकी आज बॉलीवुड के वेल नोन एक्टर हैं, जिन्होंने अपने हार्डवर्क से अपने आप को बॉलीवुड में स्टैब्लिश किया है। और अगर आप नवाजुद्दीन सिद्दीकी के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं तो ऑलरेडी हमने उन पर 20 फैक्ट्स वाली वीडियो बना रखी है, सो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। अगर हम बात करें नवाजुद्दीन सिद्दीकी के द्वारा प्ले किए गए नेगेटिव कैरेक्टर्स के बारे में, तो वो एक नहीं कई पॉपुलर कैरेक्टर्स प्ले कर चुके हैं।
एंड उनका वेब सीरीज में सबसे पॉपुलर कैरेक्टर जो रहा है वो है गाइटोंडे का। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि उनका सेक्रेड गेम्स का गाइटोंडे वाला कैरेक्टर इतना फेमस हुआ कि वो मंटो शूटिंग पर गए थे, पर वहाँ एवरीवन वाज शाउटिंग गाइटोंडे। उनका ये भी कहना है कि गाइटोंडे के रोल की वजह से उनकी फीमेल फैन फॉलोइंग बढ़ गई है। He told in interview there is a much improvement in Sacred Games 2 as compared to its season 1. This is the magic of his character in Sacred Games, जिसने उनके फैंस को मजबूर किया स्क्रीन पे बने रहने में। नंबर 11, वीर दास। इनका बर्थ 31 मई 1979 को देहरादून में हुआ। वीर सिर्फ एक एक्टर ही नहीं, कॉमेडियन एंड कॉमेडी म्यूजिशियन भी हैं। उन्होंने Indian Language School in Lagos, Nigeria and the Lawrence School, Sanawar, Delhi से स्कूलिंग खत्म किया। Then he went to Knox College, Galesburg, Illinois to pursue graduation in economics and theatre. चलिए पॉइंट पर आते हैं और जानते हैं उनके हंसमुख वेब सीरीज के बारे में डिटेल्स में, जिसमें उन्होंने एक नेगेटिव कैरेक्टर का रोल प्ले किया है। वीर दास जो एक्सीलेंट कॉमिक थिंग्स के लिए फेमस हैं, उनको हंसमुख में एक अलग ही रोल प्ले करने का मौका मिला and for that he really achieved a huge fan following. Hasmukh is a dark comedy web series and Veer का रोल इस शो में comedian at the same time serial killer का है। ऑडियंस को इससे पहले वीर दास का ऐसा अपीयरेंस देखने को कभी नहीं मिला।
और थोड़ा मुस्कुराइए ना। अरे क्या हुआ, कोई मर गया क्या?
आप सबका ये क्वेश्चन जरूर होगा कि उनको हंसमुख का ऑफर मिला कैसे। The idea of Hasmukh is actually driven by Vir Das. Yes, उन्होंने इस शो का कॉमेडी पोर्शन लिखा हुआ था। Then वो निखिल अडवाणी के पास गए एंड उनको भी ये कॉन्सेप्ट भा गया एंड then Nikhil ने इस स्क्रिप्ट को एक सिनेमैटिक एंड डार्क लुक दिया। This is how this ultimate web series has been created. Vir Das ने इससे पहले बहुत सारे वेब शोज में काम किया है, but Hasmukh is the first web series जिसमें उन्होंने एज एक्टर काम किया। तो दोस्तों, वेब सीरीज का ट्रेंड आने के बाद एवरी एक्टर और let's say new कमर को इक्वली अपॉर्चुनिटीज मिल रही है अपने टैलेंट्स को दिखाने का एंड we hope आने वाले वेब सीरीज में हमें ऐसी शानदार कैरेक्टर्स देखने को मिले।